सो, इसके प्रीवियस वाले क्लास में हमने यहाँ पर एक बिगिनर्स लेवल का यहाँ पर पूरा एक कोर्स किया था टेक्स्ट या फिर टाइटल के ऊपर। हमने उसे यहाँ पर ऐड किया, फॉर्मेट किया और उसे ट्रांजिशंस एंड की फ्रेम से Animate किया था। अब हम यहाँ पर टाइटल या फिर टेक्स्ट में एक लेवल अप जा रहे हैं और यहाँ पर Text+ यूज करने वाले हैं। Text+ यहाँ पर एक एडवांस लेवल का टेक्स्ट फॉर्मेटिंग इफेक्ट है जो कि DaVinci Resolve के अंदर एक सेपरेट सॉफ्टवेयर की तरह यहाँ पर काम करता है और इसे यूज करके हम यहाँ पर अपने टेक्स्ट एंड टाइटल को यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके से Animate एंड फॉर्मेट कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसे समझते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको DaVinci Resolve के अंदर अपने एडिट टैब में इस तरह से रहना है और यहाँ पर रहते हुए आपको जाना है इफेक्ट्स में और यहाँ से आपको ये टाइटल्स ग्रुप मिलेगा। इसके अंदर आपका जो यहाँ पर सिक्स्थ ऑप्शन है वो यहाँ पर है Text+ का, जो कि यहाँ पर ये बाय डिफॉल्ट एक स्टिल टेक्स्ट है जिसे आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो और यहाँ से advanced text effects and advanced animation create कर सकते हो। सो स्टिल यानी कि अगर हम यहाँ पर अपना माउस हवर करें तो यहाँ पर अभी भी ये एक स्टिल कस्टम टाइटल हमें दिखा रहा है एज अ प्रीव्यू, बट यहाँ पर ये जो स्क्रॉल टाइटल है या फिर कुछ अलग तरह का यहाँ पर जो टाइटल्स है वो यहाँ पर Animate हो रहे हैं, ठीक है। इसलिए मैंने कहा कि यहाँ पर ये बाय डिफॉल्ट एक स्टिल टाइटल रहता है जिसे आपको यहाँ पर फर्दर कस्टमाइज एंड Animate करना पड़ता है और इससे आप बहुत ही कूल रिजल्ट्स यहाँ पर अचीव कर सकते हो आगे जाके। तो मैं बता दूं कि ये जो Text+ है वो यहाँ पर DaVinci Resolve के both free and paid versions दोनों में ही अवेलेबल है। आप चाहो तो इसे किसी भी वर्जन में यहाँ पर यूज कर सकते हो, राइट। तो इसे यूज करने के लिए हमें सिंपली इसे इस तरह से ग्रैब करना है और यहाँ से इसे होल्ड करना है और यहाँ से अपने टाइमलाइन में इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करना है एंड ये आपका यहाँ पर कस्टम टाइटल या फिर Text+ टाइटल यहाँ पर ऐड हो गया है एज अ लेयर, ठीक है। अभी हमने यहाँ पर इसे एक ब्लैंक टाइमलाइन में यहाँ पर यूज किया हुआ है, यानी कि एक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड में। अगर आप चाहो तो यहाँ पर इसे किसी वीडियो के ऊपर भी इस तरह से प्लेस कर सकते हो एज अ ओवरले। तो मैं इसे अभी के लिए यहाँ पर इंडिपेंडेंट रख रहा हूँ इस तरह से और अभी हम इसी में ही यहाँ पर फर्दर समझेंगे इसे, ठीक है। सो यू कैन सी यहाँ पर ये जो टाइटल है उसके लेयर के कॉर्नर में यहाँ पर ये थ्री स्टार है। और अगर आपने मेरे सारे वीडियोस देखे हुए हैं सीरीज के लाइक फ्यूजन टैब के, तो आपको यहाँ पर जरूर याद होगा कि जो थ्री स्टार है वो यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है हमारे फ्यूजन कॉम्प को, ठीक है। तो DaVinci के अंदर जो भी हमारा फ्यूजन क्लिप होता है या फिर कॉम्प होता है उसके अंदर हमारे पास ये थ्री स्टार नजर आते हैं। इसका मतलब ये जो टाइटल है हमारा कस्टम टाइटल या फिर Text+ वो यहाँ पर फ्यूजन का है और यहाँ पर ये ज्यादातर फ्यूजन टैब में इस तरह से यूज होता है, ठीक है। मैंने आपको कुछ वीडियोज में, पहले वाले वीडियोज में इसका बेसिक्स यहाँ पर समझाया हुआ है, ठीक है। सो हम इसे यहाँ पर क्लिक करेंगे टेम्पलेट को और यहाँ पर हमें इसके बहुत सारे यहाँ पर फीचर्स नजर आते हैं। हम इसे फ्यूजन टैब में यूज करके कुछ इवन मोर एडवांस्ड रिजल्ट्स यहाँ पर अचीव कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर हम अपने स्प्लाइन फीचर और की फ्रेम्स का यूज करके इसे और भी ज़्यादा यहाँ पर एडवांस्ड कर सकते हैं और इवन इससे यहाँ पर एक टेम्पलेट जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए हम इसे एडिट टैब में सीख रहे हैं, तो हम यहाँ पर एडिट टैब में वापस से स्विच करेंगे और यहाँ पर ये इस तरह से हमें नजर आएगा, ठीक है। सो अभी हमारा जो टाइटल है वो यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड में है और यहाँ पर इसका नेम इस तरह से है। So talking about its properties and customization, वो हम यहाँ पर अपने इंस्पेक्टर टैब से कर सकते हैं, बट यहाँ पर पहले आपको इसे इस तरह से सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। तो मैंने इसे यहाँ पर सिलेक्ट किया हुआ है और हमें यहाँ पर इसका सारा प्रॉपर्टीज नजर आ रहा है जो कि यहाँ पर इस तरह से है। यहाँ पर हमारे इंस्पेक्टर के अंदर दो ग्रुप यहाँ पर दिए गए हैं, फर्स्ट टाइटल और दूसरा सेटिंग्स। सेटिंग्स वही है जो कि हमें अपने सारे वीडियो या फिर ऑडियो ट्रैक्स में नजर आते हैं। लाइक अगर मैं यहाँ पर अपने वीडियो को सिलेक्ट करूं तो हमने सीखा हुआ है कि इसके सारे प्रॉपर्टीज हमें अपने इंस्पेक्टर के अंदर इस तरह से नजर आते हैं। वही हमें अपने टेक्स्ट के अंदर भी इस तरह से नजर आ रहे हैं, इस तरह से, ठीक है। Like transform, cropping, dynamic zoom, composite, speed change and stabilization, ठीक है। और इस सेटिंग्स के अंदर हम वही इस तरह से जूम, पोजिशन या फिर रोटेशन वगैरह इस तरह से कर सकते हैं, जो कि अभी हमें इसका यहाँ पर उतना काम नहीं है। तो हम यहाँ पर वापस आ रहे हैं अपने टाइटल पर और यहाँ पर इसके सारे प्रॉपर्टीज हमें नजर आएंगे। So unlike our basic title या फिर टेक्स्ट, जो कि हमने इससे पहले वाले वीडियो में बहुत ही इन डेप्थ क्लियर किया हुआ है, यहाँ पर हमारे पास Text+ में बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। लाइक यहाँ पर इसको कस्टमाइज करने से रिलेटेड हमारे पास प्रॉपर ग्रुप्स हैं, like text, layout, transform, shading, image and some settings, ठीक है। तो यहाँ पर Text+ के अंदर क्लियरली हमें बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन मिलते हैं जिसे हम यहाँ पर यूज करके और मिक्स करके कुछ यहाँ एडवांस चीजें यहाँ पर अचीव कर सकते हैं। So now let's start with the properties और हम यहाँ पर सबसे पहले अपने मिक्सर को यहाँ पर बंद कर रहे हैं इसे, क्योंकि हमें अभी ये नहीं चाहिए। तो मैं यहाँ से इसे ऑफ कर रहा हूँ और अपने इंस्पेक्टर टैब को यहाँ पर एक्सपैंड कर रहा हूँ इस तरह से। सो यहाँ पर हमारे पास टेक्स्ट है, लेआउट है, ट्रांसफॉर्म है, शेडिंग है, इमेज है। पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं टेक्स्ट को और इसके अंदर हमारे पास सिर्फ टेक्स्ट से रिलेटेड यहाँ पर सारे ऑप्शन मिलते हैं और इवन जो भी हमारे पास इसके पैरामीटर्स होते हैं उसके बगल में हमारे पास इसके की फ्रेम दिए गए हैं, यानी कि हम इस पर की फ्रेम करके इसे Animate कर सकते हैं, जो कि हम यहाँ पर अपने बेसिक टाइटल में नहीं कर पा रहे थे। और इसीलिए मैंने बोला था कि यहाँ पर जो Text+ है वो यहाँ पर अपने आप में एक अलग सॉफ्टवेयर है टाइटल से रिलेटेड, और यहाँ पर हम कुछ भी जो भी यहाँ पर आप सोच सकते हो वो चीजें यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। So in the very first हमारे पास ये Text+ है और इसके बगल में यहाँ पर ये स्लाइडर है, जो कि यहाँ पर इनेबल और डिसेबल करने का यहाँ पर एक बटन है, जिसे हम यहाँ पर इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हैं हमारे इफेक्ट्स को यहाँ पर ऑन ऑफ करने के लिए। और इसके नीचे हमारा यहाँ पर टेक्स्ट है, जो कि यहाँ पर मेनली हमारे टेक्स्ट को यहाँ पर कस्टमाइज करने से रिलेटेड है, मैंने बताया अभी। तो फर्स्ट में हमारे पास ये नेम है, तो मैं इसे यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ, लाइक अगेन कृष्णा, और इसका मैं यहाँ पर फॉन्ट चेंज कर रहा हूँ मोन्यूमेंट एक्सटेंडेड अल्ट्रा बोल्ड, जो कि मैंने ये सारे ऑप्शंस आपको बताए हुए हैं हमारे प्रीवियस क्लास में, ठीक है। ये सारे वही ऑप्शन है, आपको जस्ट यहाँ पर इस तरह से कस्टमाइज करना है अपने टेक्स्ट को। लाइक मैं यहाँ पर इसे कलर दे रहा हूँ इस तरह का, और साइज में थोड़ा सा इंक्रीज कर रहा हूँ इस तरह से, ट्रैकिंग थोड़ा सा मैं बढ़ा रहा हूँ लाइक 1.039, और लाइन स्पेसिंग हमारा यहाँ पर अभी यूजलेस है क्योंकि हमारे पास अभी मल्टीपल लाइन नहीं है, ठीक है। सो अगेन कभी भी आपको यहाँ पर कोई पैरामीटर्स जिसे आपने यहाँ पर एडजस्ट किया हुआ है उसे अगर आपको यहाँ पर अंडू करना है या फिर रिसेट करना है तो आप यहाँ पर इसके नेम में या फिर इसके स्लाइडर में यहाँ पर डबल क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये इस तरह से रिसेट हो जाएगा, राइट। या फिर आपको यहाँ पर ये एक डॉट मिलता है जिसे आप यहाँ पर क्लिक करके इस तरह से इसे रीसेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर अगेन बढ़ा रहा हूँ इसे, इसके साइज को इस तरह से, और वापस से नीचे आ रहा हूँ, ठीक है। सो लाइन स्पेसिंग के बाद हमारे पास है ये V anchor and H anchor. V anchor मतलब वर्टिकल एंकर और एच एंकर मतलब हॉरिजॉन्टल एंकर। तो एज we know कि मैंने इससे पहले वाले क्लास में आपको अपने टेक्स्ट या फिर किसी भी विजुअल एलिमेंट के एंकर पॉइंट के बारे में यहाँ पर समझाया हुआ था, ठीक है, जो कि हमने अपने बेसिक टाइटल वाले क्लास में कवर किया था। तो उसी तरह से हम यहाँ पर अपने वी एंकर यानी कि इस टेक्स्ट के वर्टिकल एंकर को यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, लाइक टॉप, मिडिल जो कि अभी था यहाँ पर बाय डिफॉल्ट, एंड बॉटम में इसे यहाँ पर स्विच कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पर इसे सेंटर में करूंगा और यहाँ पर इसे इस तरह से अलाइन करूंगा। उसके बाद हमारे पास ये वी एंकर का एक स्लाइडर है जो कि आप यहाँ पर मैनुअली इस तरह से बढ़ा या फिर घटा सकते हो इसके एंकर के पोजीशन को। मैं यहाँ से इसे डबल क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से इसे रिसेट कर रहा हूँ। इसके बाद हमारे पास ये एच एंकर है जो कि हमारा होता है हॉरिजॉन्टल एंकर। अभी हमारा टेक्स्ट यहाँ पर हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल यहाँ पर सेंटर अलाइंड है। अगर हम यहाँ पर इसे प्रेस करें यानी कि लेफ्ट प्रेस करें तो यहाँ पर इसका एंकर पॉइंट लेफ्ट में यहाँ पर चला जाएगा। तो अब अगर मैं यहाँ पर जाके कुछ लिखूं तो यहाँ पर ये लेफ्ट में ही अलाइन है और यहाँ पर इसका जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर हमारे कॉम के बाहर चला जा रहा है, ठीक है। तो ये होता है हमारा हॉरिजॉन्टल एंकर लेफ्ट अलाइंड। ये होता है मिडिल जो कि हमने अभी किया हुआ था, जहां पर हमारा टेक्स्ट यहाँ पर ऑलवेज मिडिल में रहता है और यहाँ से हम इसे इस तरह से लिखते हैं और हमारा यहाँ पर टेक्स्ट मिडिल से इस तरह से फैलता हुआ जाता है, यानी कि ये मिडिल अलाइंड रहता है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है ये राइट अलाइंड। राइट अलाइंड मतलब इसका यहाँ पर जो एंकर पॉइंट है वो यहाँ पर राइट में रहेगा और जब हम यहाँ पर कुछ लिखेंगे तो हमारे टेक्स्ट का यहाँ पर एंकर पॉइंट राइट में ही रहेगा, बस उसका जो टेक्स्ट इफेक्ट होगा वो यहाँ पर लेफ्ट की तरफ यहाँ पर खिसकता हुआ यहाँ पर चला जाएगा इस तरह से, बट इसका एंकर पॉइंट यहाँ पर ऑलवेज राइट अलाइंड ही रहेगा, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर रिसेट कर रहा हूँ और यहाँ पर इसका नेम मैं वापस से चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। अभी इस तरह से ये सेंटर में है। सो इसके बाद हमारे पास ये स्लाइडर है जो कि हमें अपने वर्टिकल एंकर पर भी मिल रहे थे इस तरह से। मैं इसे यहाँ पर रिसेट कर रहा हूँ इस तरह से। और इसके बाद हमारे पास आता है ये डायरेक्शन, और अभी यहाँ पर ये ऑटोमेटिक में है, मतलब जैसा कि हमने इसे यहाँ पर लिखा हुआ है वैसे ही यहाँ पर ये लिखाया हुआ है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे पास ये सारे ऑप्शन मिलते हैं, लाइक यहाँ पर हॉरिजॉन्टल जो कि अभी यहाँ पर ये है, यानी कि हमारा टेक्स्ट यहाँ पर हॉरिजॉन्टली यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद हमारे पास आता है रिवर्स्ड हॉरिजॉन्टल, यानी कि हमारा टेक्स्ट यहाँ पर अभी रिवर्स हो जाएगा।
ऑन हॉरिजॉन्टल इस तरह से, ठीक है। इसके बाद वर्टिकल इस तरह से, you can see, and lastly हमारा रिवर्स वर्टिकल। तो इस तरह से अगर आप अपने टेक्स्ट को कस्टमाइज करना चाहते हो तो यहाँ पर इस डायरेक्शन से आप इसे कस्टमाइज कर सकते हो बाय देयर डायरेक्शन। तो हम यहाँ पर अभी ऑटोमेटिक रख रहे हैं। और अगेन इसके बाद हमारे पास आता है लाइन डायरेक्शन। लाइन डायरेक्शन हमारा तब यूज होगा जब हमारे पास मल्टीपल टेक्स्ट रहेंगे। लाइक यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ कर्मा, ठीक है। और अब मैं जाकर यहाँ पर टॉप डाउन या फिर बॉटम अप कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ये इस तरह से इसका डायरेक्शन मूव होगा, यू कैन सी। अभी यहाँ पर ये ऑटोमेटिक में था, यानी कि ये टॉप डाउन में है। जैसे कि हम यहाँ पर कुछ भी लिख रहे हैं और यहाँ पर एंटर प्रेस कर रहे हैं तो यहाँ पर ये टॉप से डाउन आ रहा है। तो अभी अगर हम यहाँ पर कुछ लिखते हैं तो यहाँ पर टॉप से डाउन आ रहा है, मतलब टॉप में कृष्णा था, फिर कर्मा, फिर यहाँ पर कुछ और लिखा आ रहा है। बट अगर हम यहाँ पर जाएं और यहाँ पर इसे बॉटम अप करेंगे इस तरह से, तो अब यहाँ पर ये बॉटम अप हो रहा है, यानी कि बॉटम में सेंटर में कृष्णा है, उसके बाद कर्मा है, राइट। जबकि हमने यहाँ पर लिखा हुआ था कृष्णा एंड सेकंड में कर्मा, बट यहाँ पर क्या आ रहा है हमारा मेन प्रीव्यू में, पहले कर्मा उसके बाद कृष्णा, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसके लाइन डायरेक्शन को यहाँ पर इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। अब एक लिए मैं वापस से आ रहा हूँ ऑटोमेटिक पर और यहाँ पर इसे इस तरह से प्लेस कर रहा हूँ। इसके बाद हमारे पास वही एम्फेसिस है जिसे हम यहाँ पर यूज करके स्ट्राइक आउट या फिर अंडरलाइन इस तरह से कर सकते हैं हमारे टेक्स्ट को, ठीक है। इस तरह से अंडरलाइन या फिर स्ट्राइक थ्रू, जहां से हमारा टेक्स्ट यहाँ पर इस तरह से कटा हुआ यहाँ पर नजर आएगा, ठीक है। वापस से फिट कर रहा हूं मैं। और इसके बाद हमारे टेक्स्ट ग्रुप में ये लास्ट ऑप्शन है राइट ऑन का, जहां से हम अपने टेक्स्ट को एक राइट इफेक्ट या फिर एक टाइपराइटर इफेक्ट यहां पर दे सकते हैं। तो मैं यहां पर अभी के लिए केवल एक टेक्स्ट लिख रहा हूं और यहां से अपने पैसेज को यहां पर अंडू कर रहा हूं, ठीक है। और यहां पर मैं इस जगह पे जाकर अपने राइट ऑन इफेक्ट में यहाँ पर एक की फ्रेम ऐड कर रहा हूँ इस तरह से, और वापस से अपने फर्स्ट फ्रेम में जाकर इस तरह से इसके राइट ऑन को जीरो कर रहा हूँ इस तरह से। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि हमारा टेक्स्ट यहाँ पर बिल्कुल ही गायब है, यानी कि यहाँ पर ये जीरो से स्टार्ट होगा राइट ऑन करना, यानी कि राइट होना, ठीक है। तो लेट्स प्ले इस तरह से। तो हम इस तरह से यहाँ पर एक टाइपराइटर या फिर एक राइटिंग इफेक्ट यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं इस राइट ऑन की मदद से, ठीक है। So let's play again and ये कुछ यहाँ पर इस तरह के सिंपल इफेक्ट्स हम यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं इस राइट ऑन इफेक्ट से। तो मैं इसे यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ और इसके बाद हमारे पास ये लास्ट ऑप्शन है टैब स्पेसिंग के और यहाँ पर एडवांस्ड कंट्रोल्स के, जो कि आपको यहाँ पर अभी इसे ध्यान देने की जरूरत नहीं है। हम यहाँ पर स्ट्रेट अवे लेआउट में यहाँ पर मूव करते हैं। लेआउट सिंपली हमारा रिफर करता है टेक्स्ट का यहाँ पर लुक एंड लेआउट से। लेआउट के अंदर सबसे पहले हमारे पास ये टाइप, यानी कि हमारा जो यहाँ पर टेक्स्ट है वो यहाँ पर कैसे पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर अभी ये पॉइंट में है, हम चाहे तो यहाँ पर फ्रेम, सर्कल या फिर पाथ यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। सर्कल यानी कि यहाँ पर ये इस तरह से सर्कल में होगा, पाथ यानी कि हम यहाँ पर कोई पाथ यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर हम कोई पाथ यहाँ पर देख नहीं पा रहे हैं, वो क्यों? क्योंकि अभी हमारा यहाँ पर बाय डिफॉल्ट माउस एक्टिवेटेड है। अगर हम चाहें तो इस एरो में क्लिक करके हम यहाँ से फ्यूजन ओवरले यहाँ से इनेबल कर सकते हैं और अब हमारा यहाँ पर कुछ हैंडल हमें नजर आएगा। यहाँ पर ये जो सर्कल है वो यहाँ पर रोटेट है और यहाँ पर ये जो एरो है वो यहाँ पर इसके पोजीशन और यहाँ पर स्केल के लिए है, ठीक है। बट अभी हम यहाँ पर पाथ में है तो यहाँ पर ये पाथ के लिए काम करेगा। तो आपका यहाँ पर माउस है, आप यहाँ पर किसी भी तरह से यहाँ पर क्लिक करिए तो यहाँ पर एक पाथ क्रिएट होगा और यहाँ पर आपका इसी पाथ में आपका यहाँ पर टेक्स्ट जो है वो यहाँ पर ले करेगा, यानी कि लेआउटेड होगा, ठीक है। और अब अगर हम चाहें तो यहाँ पर इस टेक्स्ट को इसी पाथ में यहाँ पर Animate कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर हमें इसका पोजीशन, ओवरऑल पोजीशन, इसका सेंटर जी एक्सिस यानी कि इसका जो डेप्थ है वो यहाँ पर कितना होगा, यानी कि जूम वो यहाँ पर दिया गया है। इस तरह से हम यहाँ पर इसे छेड़ सकते हैं, इस तरह से undo, size, overall size, perspective, perspective हमारा यहाँ पर अभी काम नहीं करेगा क्योंकि हमने यहाँ पर रोटेशन वैल्यू यहाँ पर ऑन नहीं किया है। तो अभी मैं इसे यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ और आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ये पोजीशन ऑन पाथ, ये हमारा यहाँ पर मेन स्लाइडर है। अभी हमारा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर इस पाथ में है। हम चाहते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे Animate करें, तो हम यहाँ से इस स्लाइडर से इसे इस तरह से Animate या फिर इसे इस तरह से राइट ऑन कर सकते हैं। तो अभी मैं यहाँ पर इसे इस तरह से यहाँ पर रख रहा हूँ और यहाँ पर एक की फ्रेम ऐड कर रहा हूँ और आगे जाकर यहाँ से इस स्लाइडर को ऑल द वे टू यहाँ पर अप कर रहा हूँ, ठीक है। और ये देखिए आप यहाँ से प्ले एंड इस तरह से यहाँ पर ये Animate हो रहा है इसके पाथ में, ठीक है। तो हम यहाँ से अंडू करते हैं सारी चीज़ को, यहाँ पर पॉइंट में आते हैं वापस से। सो ये थे हमारे कुछ टाइप को लेआउट करने के ऑप्शंस, ठीक है। आप डेफिनेटली इन सारे ऑप्शंस के साथ यहाँ पर प्ले करो ताकि आपको ये बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर समझ में आए, ठीक है। तो वापस से अभी के लिए हम यहाँ पर अपने पॉइंट पर आ रहे हैं और यहाँ पर इसके नीचे हमारे पास कुछ और ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। लाइक यहाँ पर ये एक्स एक्सिस पोजीशन, ये वाई यानी कि वर्टिकल, ये सेंटर जी यानी कि हमारा डेप्थ। आपने डेफिनेटली यहाँ पर इस तरह का इफेक्ट देखा होगा जहाँ पर इस तरह से आपका टेक्स्ट बाहर से यहाँ पर जूम होते हुए इस तरह से आता है और यहाँ पर प्लेस हो जाता है, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ। ये हमारा अगेन साइज है और ये हमारा पर्सपेक्टिव है जो कि अभी यहाँ पर काम नहीं करेगा क्योंकि हमने यहाँ पर रोटेशन वैल्यू यहाँ पर छेड़ा हुआ नहीं है। तो हमारा रोटेशन जो वैल्यू है वो यहाँ पर इस तरह से आएगा, एक्स वाई जी यानी कि horizontal rotation, vertical and middle rotation, ठीक है, इस तरह से। सो अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और अपने एक्स एक्सिस पर इसे इस तरह से रोटेट करूँ इस तरह से, और अब जाके मैं यहाँ पर अपने पर्सपेक्टिव को इस तरह से छेड़ूँ तो यहाँ पर अब यहाँ पर ये काम करेगा। तो ऑलवेज कीप इन माइंड कि हमारा यहाँ पर पर्सपेक्टिव तभी काम करेगा जब हम यहाँ पर रोटेशन एंगल को यहाँ पर छेड़े हुए रहेंगे, ठीक है। तो मैं इसे वापस से अंडू कर रहा हूँ, ठीक है, वापस से सबको यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ और वापस से मैं यहाँ पर आ रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद लेआउट ग्रुप के अंदर हमारे पास लास्टली ये बैकग्राउंड ऑप्शन है जहाँ पर हम इस टेक्स्ट को एक बैकग्राउंड यहाँ पर दे सकते हैं। तो अभी हमारा ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड में यहाँ पर रखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर हमें इसके पीछे एक ब्लैक बैकग्राउंड यहाँ पर नजर आ रहा है। और हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट का यहाँ पर एक इमेज नजर आ रहा है जो कि बता रहा है कि यहाँ आपका टेक्स्ट अभी एक ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड में है, ठीक है। तो अगर हमें इसे यहाँ पर एक बैकग्राउंड देना है तो हमें यहाँ पर सबसे पहले इसे ट्रांसपेरेंट से ओपेक करना पड़ेगा, यानी कि इसका यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी जीरो करना पड़ेगा और यहाँ पर इसका एक बैकग्राउंड इनेबल करना पड़ेगा। इसे इनेबल करने के लिए हम यहाँ पर इस अल्फा को यहाँ पर पूरा इंक्रीज करेंगे और यहाँ पर इसे एक बैकग्राउंड देंगे।
अभी यहाँ पर हमारा पूरा कलर यहाँ पर ब्लैक हो गया है, यानी कि अगर हम यहाँ पर इस टेक्स्ट को इस तरह से ऊपर रखेंगे अपने किसी वीडियो के एज अ ओवरले, तो यहाँ पर अब ये पूरा ब्लैक दिख रहा है इसका बैकग्राउंड, और हमारा वीडियो यहाँ पर नहीं दिख रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर एक ब्लैक बैकग्राउंड सेट कर दिया है। पहले यहाँ पर क्या था, हमारा अल्फा यहाँ पर जीरो था, तब यहाँ पर जाके ये ट्रांसपेरेंट था हमारा टेक्स्ट। अभी हमने यहाँ पर अल्फा यानी कि ट्रांसपेरेंसी पूरा यहाँ पर जीरो कर दिया है और यहाँ पर इसे ओपेक कर दिया है, तो हमारा यहाँ पर बैकग्राउंड अब नजर आ रहा है। हम चाहे तो यहाँ पर इसे कम करके इसे यहाँ पर इस तरह का इफेक्ट यहाँ पर दे सकते हैं, और चाहे तो इसे हम यहाँ पर Animate भी कर सकते हैं इस अल्फा पैरामीटर को, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर अगर इसे पूरा करेंगे तो यहाँ पर इसका ओपेसिटी 100% चला जाएगा और यहाँ पर ये ओपेक हो जाएगा और यहाँ पर हमें इसका बैकग्राउंड मिलेगा। हम चाहें तो इसका कलर अब हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं इस तरह से। ओके, एंड हमारा बैकग्राउंड यहाँ पर ऐड हो गया है। वैसे इस कलर पिकर के बगल में हमारे पास ये ड्रॉप डाउन ऑप्शन है, जहाँ से हम यहाँ पर इसके पूरे एच एस एल यानी कि इसके ह्यू सैचुरेशन एंड ल्यूमिनेंस जो भी यहाँ पर कलर्स हैं उसका यहाँ पर एक बार हम यहाँ पर ओपन कर सकते हैं और यहाँ से इसे इस तरह से स्लाइड कर सकते हैं। इसका यहाँ पर ह्यू सैचुरेशन एंड वैल्यू यहाँ पर दे सकते हैं और यहाँ पर एक कस्टम कलर हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसे कोलैप्स कर रहा हूँ अगेन, और अगेन मैं इसे यहाँ पर रिसेट कर रहा हूँ ताकि हमारा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर ट्रांसपेरेंट हो जाए, ठीक है। इसके बाद हमारा यहाँ पर तीसरा ग्रुप है एंड वो है ट्रांसफॉर्म का। ट्रांसफॉर्म के अंदर हमारे पास चार तरह के यहाँ पर पैरामीटर्स हैं, लाइक यहाँ पर transform, rotation, shear and size. पहला हमारा यहाँ पर ट्रांसफॉर्म है, जहां से हम इस टेक्स्ट के ट्रांसफॉर्म टाइप को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। लाइक अभी यहाँ पर ये कैरेक्टर्स में है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर अभी जाएं और स्पेसिंग को यहाँ पर इंक्रीज करें तो यहाँ पर ये कैरेक्टर बाय कैरेक्टर यानी कि लेटर बाय लेटर यहाँ पर स्पेस में आएगा, ठीक है। और अब अगर हम जाके यहाँ पर वर्ड सेलेक्ट करें तो अब हम यहाँ पर जो भी चेंजेस करेंगे वो यहाँ पर वर्ड बाय वर्ड होगा। लाइक अगर मैं यहाँ पर टेक्स्ट में जाऊँ और यहाँ पर लिखूँ कृष्णा एंड कर्मा, ठीक है, और यहाँ पर इसका साइज थोड़ा सा मैं यहाँ पर डिक्रीज करूंगा और वापस से जाऊंगा ट्रांसफॉर्म में, और अभी मैंने यहाँ पर वर्ड सेलेक्ट किया हुआ है। और अब अगर मैं यहाँ पर स्पेसिंग को अफेक्ट करूँ इस तरह से तो यहाँ पर अब ये वर्ड बाय वर्ड यहाँ पर स्पेस में आएगा। पहले क्या था, यहाँ पर ये कैरेक्टर्स में था, तो यहाँ पर इसका हर एक कैरेक्टर यहाँ पर स्पेस में आ रहा था, यानी कि इसका ट्रैकिंग हर एक कैरेक्टर्स पर हो रहा था इस तरह से। बट अब हम जाकर इसे अंडू करें और यहाँ पर वर्ड में जाए तो यहाँ पर ये वर्ड बाय वर्ड होगा, ठीक है। वैसे ही इसके अंदर ये लाइंस का ऑप्शन है एंड ये लाइंस का ऑप्शन हम तब यूज करेंगे जब हमारे पास अपने टेक्स्ट में मल्टीपल लाइन होंगे। लाइक यहाँ पर कुछ भी लिख देता हूँ मैं और यहाँ पर अब मैं जाऊँ ट्रांसफॉर्म में और यहाँ पर अब मैं इसे इस तरह से अफेक्ट करूँ इसके स्पेसिंग को, तो अब यहाँ पर इसके लाइंस के स्पेसिंग यहाँ पर अफेक्ट होंगे, not by word, not by characters but by lines, इस तरह से। तो वापस मैं इसे अंडू कर रहा हूँ और अभी के लिए मैं इसका कलर यहाँ पर वाइट कर रहा हूँ ताकि आपको ये अच्छे तरीके से आप नज़र में आए, ठीक है। और इसका साइज मैं यहाँ पर इंक्रीज कर रहा हूँ इस तरह से।
एंड वापस से जा रहा हूँ ट्रांसफॉर्म ग्रुप में। सो, ट्रांसफॉर्म के बाद हमारे पास ये रोटेशन है जहाँ से हम इसके रोटेशन वैल्यू को यहाँ पर अफेक्ट कर सकते हैं। मैं इसे यहाँ पर फिट कर रहा हूँ एंड हमारे पास वही रोटेशन के वैल्यू आ रहे हैं जो कि हमें यहाँ पर लेआउट में मिल रहे थे। हम यहाँ से इसके X Y and Z value को यहाँ पर अफेक्ट कर सकते हैं बाय कैरेक्टर्स, या फिर अगर हम चाहें तो इसे यहाँ पर अंडू करके और इसे यहाँ पर वर्ड में सिलेक्ट करके अब हम यहाँ पर इसे अगर रोटेट करें तो यहाँ पर ये अब वर्ड बाय वर्ड यहाँ पर हो रहा है, नॉट बाय कैरेक्टर्स, ठीक है। तो वापस मैं यहाँ पर डिफॉल्ट कैरेक्टर्स में आ रहा हूँ और यहाँ से आगे बढ़ रहा हूँ। इसके बाद हमारे पास है ये शेयर एंड साइज, एंड ये भी यहाँ पर by characters, word and lines यहाँ पर यूज में आते हैं। अभी हम यहाँ पर अपने कैरेक्टर्स में हैं तो अभी हम यहाँ पर अगर शेयर करेंगे तो यहाँ पर ये बाय कैरेक्टर यहाँ पर यूज में आएगा, ठीक है। इस तरह से यू कैन सी साइज भी इस तरह से, ये हमारा हॉरिजॉन्टल है यानी कि हॉरिजॉन्टल स्ट्रेच है एंड ये यहाँ पर वर्टिकल स्ट्रेच है, ठीक है। सो आफ्टर ट्रांसफॉर्म हमारे पास नेक्स्ट है शेडिंग, और ये जो शेडिंग ग्रुप है वो एक तरह से हमारे टेक्स्ट या फिर टाइटल को स्टाइलाइज करने का सेटिंग्स है, जिसके अंदर हमें एट द वेरी फर्स्ट हमारा ये शेडिंग एलिमेंट है और यहाँ पर हमें एलिमेंट्स सिलेक्ट करने का ऑप्शन दिया गया है। ये यहाँ पर आठ प्रीसेट्स हैं और यहाँ पर हर एक प्रीसेट हमारा अलग अलग यहाँ पर वर्क में यूज होता है, ठीक है। सो यहाँ पर वन से लेके फोर तक हमारे पास एक पर्टिकुलर प्रीसेट्स होता है। लाइक यहाँ पर वन में है व्हाइट सॉलिड फिल, यानी कि यानी कि इस प्रीसेट के हेल्प से हम यहाँ पर अपने टेक्स्ट के कलर एंड यहाँ पर लुक एंड फील को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास सेकंड एलिमेंट है रेड आउटलाइन, और इसे हम यहाँ पर इनेबल करेंगे तो हमारे पास वही कुछ यहाँ पर सेटिंग्स आ रहे हैं, पर यहाँ पे प्रायोरिटी जो है वो यहाँ पर है आउटलाइन का। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो टेक्स्ट है उसके अंदर यहाँ पर एक आउटलाइन आ गया है और यहाँ पर इसका नेम है रेड आउटलाइन। यहाँ पर ये जो नेम है वो यहाँ पर जस्ट अ नेम है और ये नेम जो है आप यहाँ पर चेंज भी कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर इसे रेड आउटलाइन की जगह में सिर्फ आउटलाइन या फिर स्ट्रोक नेम दे सकता हूं, ताकि मुझे यहां पर पता चले कि हाँ ये जो प्रीसेट है वो यहाँ पर स्ट्रोक या फिर आउटलाइन के लिए यहाँ पर प्रायोरिटाइज है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे यहाँ पर कुछ प्रीसेट्स हैं जो कि यहाँ पर बाय डिफॉल्ट वन से लेकर फोर तक है, ठीक है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर फाइव से लेकर एट तक कोई भी यहाँ पर अपना कस्टम प्रीसेट सेट कर सकते हो। तो लेट्स हैव अ लुक कि यहाँ पर ये क्या क्या काम में आता है हर एक प्रीसेट, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर फर्स्ट है और इसका नेम है यहाँ पर वाइड सॉलिड फिल। तो यहाँ पर अभी इसका जो नेम है, मैं क्विकली यहाँ पर पहले अपने सेकंड वाले प्रीसेट को यहाँ पर ऑफ कर रहा हूँ और वन में आ रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अभी इसका नेम है व्हाइट सॉलिड फिल। तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये यहाँ पर एक वाइड सॉलिड फिल हमें दे रहा है अपने टेक्स्ट में, ठीक है। और वो जो फिल है वो यहाँ पर इस कलर बार से यहाँ पर आया है, सेट है। तो अगर आप चाहे तो यहाँ पर इसका व्हाइट सॉलिड फिल के अलावा भी इसका नेम हम रख सकते हैं केवल सॉलिड फिल या फिर केवल फिल, ओके। और इसे आपको यहाँ पर मेक श्योर करना है कि आप यहाँ पर इसे इनेबल रखें। अगर आप यहाँ पर इसे ऑफ रखेंगे तो यहाँ पर ये चला जाएगा और हमारा यहाँ पर टेक्स्ट गायब हो जाएगा, ठीक है। तो इसे आप यहाँ पर इनेबल रखेंगे क्योंकि यहाँ पर ये आपके टेक्स्ट का यहाँ पर फिल है। और ये यहाँ पर सॉर्ट बाय जो है वो यहाँ पर सिंपली एक आपके इफेक्ट्स का यहाँ पर नंबरिंग है कि यहाँ पर पहले आएगा properties, softness, position, rotation, shear and size, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास मेन आता है हमारा प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज क्या है, हमारे टेक्स्ट का यहाँ पर प्रॉपर्टीज है सिंपली, ठीक है। तो पहला है हमारा ओपेसिटी, जो कि यहाँ पर अभी फुल में है यानी कि वन में है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसका ओपेसिटी या फिर ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं, और अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसे की फ्रेम भी कर सकते हैं ताकि यहाँ पर हम इसे जीरो से यहाँ पर Animate करें वन में। ओके, आपको पता है ये चीज। इसके नीचे हमारे पास ये ब्लेंडिंग मोड है जहां पर हम इसे सेट कर सकते हैं हमारे इस नीचे वाले वीडियो के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि इस नीचे वाले वीडियो में यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर कैसे ब्लेंड होगा। अभी यहाँ पर एक कंपोजिट में है यानी कि ये सॉलिड में है, ठीक है, तो हमें यहाँ पर एक क्लियर दिख रहा है। अगर हम चाहें तो इसका ब्लेंड मोड यहाँ पर चेंज कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है, वो यहाँ पर सर्टन इफेक्ट्स के लिए यहाँ पर यूज में आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर जाएं सेटिंग्स में और यहाँ पर अभी के लिए अगर इसके कंपोजिट मोड को हम रखें सॉफ्ट लाइट में, तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह का बिहेव करेगा, जो कि हम यहाँ पर अपने ब्लेंड मोड या फिर कंपोजिट मोड से यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो हमारे शेडिंग के अंदर जो हमें पैरामीटर्स दिए गए हैं वो यहाँ पर कुछ ब्लेंडिंग मोड के यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। इसके नीचे हमारे पास है अपीयरेंस, यानी कि हमारा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर कैसा लगेगा। तो अभी यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर सॉलिड है, सॉलिड यानी कि पूरा यहाँ पर हमें नजर आ रहा है जैसा कि इसका फॉन्ट है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसे सॉलिड से इस तरह से टेक्स्ट आउटलाइन या फिर स्ट्रोक में सेट कर सकते हैं, और अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसका थिकनेस को इस तरह से हम चेंज कर सकते हैं या फिर एडजस्ट कर सकते हैं। और अभी यहाँ पर हमारा जो सेटिंग्स है वो यहाँ पर आउटसाइड ओनली है। अगर हम यहाँ पर इसे अनचेक रखेंगे तो यहाँ पर हमारा जो थिकनेस है या फिर मोटाई है हमारे टेक्स्ट का वो यहाँ पर इस तरह से दोनों तरफ यहाँ पर चेंज होगा, दोनों तरफ यहाँ पर बढ़ेगा और यहाँ पर घटेगा इस तरह से, ठीक है। तो मैं अभी इसे यहाँ पर सेट कर रहा हूँ और इसे यहाँ पर आउटसाइड ओनली कर रहा हूँ, ओके। और इसके बाद इस आउटलाइन के बाद हमारे पास ये दो ऑप्शन है, जहां पर है हमारा फिल पूरा यहाँ पर एक बैकग्राउंड के साथ, और यहाँ पर है कुछ बॉर्डर आउटलाइन जो कि कुछ इस तरह से आप काम में ले सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पर हमारा ये फॉन्ट इसके लिए सूटेबल नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये कुछ अजीबोगरीब यहाँ पर काम कर रहा है, ठीक है। तो मैं वापस से यहाँ पर आ रहा हूँ और आगे बढ़ रहा हूँ मैं, और इसके नीचे हमारे पास ये थिकनेस है, मैंने बताया अभी। और इसके बाद हमारे पास इसके जो इंटरेक्शंस है या फिर इसका जो स्ट्रोक जो स्टाइल है वो यहाँ पर इसके कुछ सेटिंग्स है। लाइक यहाँ पर अडेप्ट टू पर्सपेक्टिव है। अगर हमारा टेक्स्ट यहाँ पर पर्सपेक्टिव में रहता तो यहाँ पर हम इस ऑप्शन को चेक करते तो हमारा यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो उसके पर्सपेक्टिव के अनुसार यहाँ पर चेंज होता और अपने थिकनेस को यहाँ पर बढ़ाता या फिर घटाता। उसके बाद हमारे पास है ये क्लीन इंटरसेक्शंस। ये ऑप्शन हम सिंपली तब ऑन करेंगे जब हमारा यहाँ पर एक से ज्यादा टेक्स्ट या फिर लाइन यहाँ पर मौजूद होगा हमारे टाइमलाइन पर, ठीक है। तो मैं इसे अभी ऑफ कर रहा हूँ और नीचे आ रहा हूँ हमारे जॉइन स्टाइल में। यहाँ पर ये चार तरह के हमारे पास जॉइन दिए गए हैं, ठीक है। पहला हमारा है ये बेवल जॉइन, उसके बाद राउंड जो कि अभी यहाँ पर ये बाय डिफॉल्ट है, यू कैन सी।
ठीक है, इस तरह से यू कैन सी हमारा यहाँ पर जो टेक्स्ट है या फिर आउटलाइन है वो यहाँ पर अभी राउंड जॉइन में है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसे बेवल कर सकते हैं इस तरह से, बेवेल्ड, और अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसे पूरा हार्श एज भी कर सकते हैं, जिसे हम यहाँ पर बोलते हैं मीटर, इस तरह से, ठीक है। और अगर आपके पास यहाँ पर एक से ज़्यादा यहाँ पर टेक्स्ट है तो आप यहाँ पर मीटर क्लिप भी कर सकते हैं इसे। वो यहाँ पर अभी सेम काम कर रहा है, पर आपके पास अगर मल्टीपल टेक्स्ट रहेंगे तो यहाँ पर कुछ ये अलग आपको रिजल्ट्स देगा। तो मैं यहाँ पर अभी के लिए अपने मीटर पर आ रहा हूँ ताकि हमारा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर शार्प दिखे, ठीक है। अभी यहाँ पर ये राउंड में था तो मैंने इसे यहाँ पर अभी मीटर में किया है। उसके बाद हमारे पास है ये लाइन स्टाइल, जो कि हमारा यहाँ पर अभी सॉलिड है, यानी कि हमारा जो यहाँ पर टेक्स्ट आउटलाइन है, यानी कि ये जो लाइन है वो यहाँ पर भी सॉलिड है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसके लाइन को इस तरह से डैश भी कर सकते हैं, इस तरह से, ठीक है। और अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसके थिकनेस को आप इस तरह से कम करेंगे या फिर ज़्यादा करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का ये इफेक्ट बनेगा। जितना ज़्यादा यहाँ पर ये मोटा होगा उतना ज़्यादा आपका यहाँ पर डैश जो है वो यहाँ पर कम होगा और यहाँ पर ये मोटा लगेगा, ठीक है, इस तरह से। तो मैं यहाँ पर अराउंड इसे इस तरह से सेट कर रहा हूँ और इसके साथ साथ हमारे पास डैश के बाद डॉट भी है, इस तरह से डॉटेड रहेंगे ये, और आप इसमें भी यहाँ पर थिकनेस को मैनिपुलेट कर सकते हो इस तरह से। उसके बाद इसके नीचे आपके पास डैश डॉट है, जो कि आपका यहाँ पर डैश के साथ यहाँ पर एक डॉट के साथ आपका यहाँ पर टेक्स्ट आउटलाइन बनेगा। एंड लास्टली हमारे पास है डैश डॉट डॉट, यानी कि एक डैश और दो डॉट के बाद यहाँ पर ये इस तरह से आपका एक टेक्स्ट स्ट्रोक इफेक्ट यहाँ पर बनेगा। तो मैं इसे वापस से अभी सॉलिड में कर रहा हूँ और यहाँ से भी मैं इसे आउटलाइन से अपीयरेंस का टेक्स्ट फिल में कर रहा हूँ, ठीक है, यानी कि सॉलिड में कर रहा हूँ। और इसके नीचे हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, लाइक यहाँ पर सॉलिड, इमेज एंड ग्रेडियंट, ठीक है। एंड पहला हमारा सॉलिड है जो कि अभी हमारा टेक्स्ट यहाँ पर मौजूद है सॉलिड कलर में, ठीक है। एंड ये सॉलिड कलर है व्हाइट, जो कि हमने अभी सेट किया हुआ है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर इस एरो की को क्लिक करोगे तो यहाँ पर इसका एक कलर पिकर या फिर कलर व्हील यहाँ पर नजर आएगा। अभी कलर व्हील नहीं है, आ, कलर पिकर है, इसे बोल सकते हैं कलर पिकर, और जो कि अभी यहाँ पर व्हाइट में है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर इसके कलर को इस तरह से मैनिपुलेट या फिर एडजस्ट कर सकते हो, और इवन इसके बाहर से भी इसके ह्यू को यहाँ पर चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पर मैंने इसे व्हाइट में रखा हुआ है इसलिए यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा है। अगर मैं यहाँ पर कुछ रखूँ इसे और इसके ह्यू को मैं यहाँ पर चेंज करूँ तो यहाँ पर ये इस तरह से इफेक्ट होगा अभी, ठीक है। तो मैं वापस इसे कर रहा हूँ व्हाइट में, और इसके बगल में यहाँ पर एक और स्लाइडर है जो कि हमारा यहाँ पर ल्यूमिनेंस है। ल्यूमिनेंस यानी कि हमारे कलर का यहाँ पर कितना लाइट होगा। यू कैन सी यहाँ पर मैं इसके ल्यूमिनेंस को मैं चेंज कर रहा हूँ। तो मैं वापस इसे व्हाइट कर रहा हूँ और यहाँ पर अगेन हमारे पास वही वैल्यूज़ है, एच एस एल वैल्यू, जो कि मैंने आपको इससे पहले वाले वीडियोस में बताया हुआ है बहुत डिटेल में, ठीक है। और इसके बाद हमारे पास वही red, green, blue R G B colours हैं और अल्फा पैरामीटर है। इसके बाद सॉलिड के बाद हमारे पास ये इमेज ऑप्शन है, जहां से सिंपली हम अपने टेक्स्ट के अंदर एक इमेज यहाँ पर सेट कर सकते हैं बाय क्लिपिंग मास्क। तो अभी हमारा यहाँ पर इमेज सोर्स टूल है, ठीक है। मैं यहाँ पर क्लिप में करूंगा और यहाँ से ब्राउज करूंगा और यहाँ पर एक इमेज लाऊंगा लाइक दिस वन। सो हमारा यहाँ पर अब जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर अब सॉलिड कलर नहीं है, यहाँ पर एक इमेज अब क्लिप हो गया और यहाँ पर ये कुछ इस तरह का यहाँ पर नजर आ रहा है। सो, अभी हमने यहाँ पर एक इमेज प्लेस किया था, बट यहाँ पर ये रिपीट हो रहा है हमारे हर एक टेक्स्ट में। वो जो है वो आप यहाँ पर इसके मैपिंग से यहाँ पर चेंज कर सकते हो। पहला हमारा है स्ट्रेच टू फिट, जो कि यहाँ पर इस तरह से होगा। हमारा जो इमेज है वो यहाँ पर एक साथ ही हमारे पूरे टेक्स्ट में यहाँ पर फिट हो जाएगा। अभी यहाँ पर ये स्ट्रेच है, क्यों? क्योंकि हमारा यहाँ पर जो टेक्स्ट है या फिर जो टाइमलाइन है वो यहाँ पर 4K में है और ये यहाँ पर हॉरिजॉन्टल टाइमलाइन है, ठीक है। बट हमने जो यहाँ पर इमेज इंपोर्ट किया है या फिर क्लिप किया है वो यहाँ पर एक पोर्ट्रेट इमेज था, लाइक दिस। हमारा यहाँ पर ये जो इमेज है वो यहाँ पर पोर्ट्रेट है, ठीक है। यू कैन सी प्रॉपर्टीज और डिटेल्स, यहाँ पर ये एक पोर्ट्रेट इमेज है, ठीक है। विथ इसका कम है और इसका हाइट ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पर ये इस तरह से स्ट्रेच हो गया है। सो मैं वापस से आ रहा हूँ अपने मेंटेन एस्पेक्ट्स में और यहाँ पर हमारे पास है पहले मैपिंग एंगल। सो हम इस इमेज का जो मैपिंग एंगल है कि यहाँ पर ये किस तरह से प्लेस हुआ है उसे यहाँ पर इस तरह से चेंज कर सकते हैं। यू कैन सी अभी हमारा इमेज यहाँ पर रोटेट हो रहा है, इस तरह से मैप हुआ है, ठीक है। तो अंडू कर रहा हूँ मैं इस तरह से। इसके बाद हमारे पास है ये मैपिंग साइज, जो कि अभी यहाँ पर इस तरह से है। हम चाहे तो इसे इस तरह से इंक्रीज कर सकते हैं या फिर डिक्रीज कर सकते हैं, ठीक है। जितना आप यहाँ पर इसे डिक्रीज करोगे तो यहाँ पर आपका इमेज इस तरह से और डुप्लीकेट होते हुए रिपीट होगा इस तरह से। सो अगेन अंडू। इसके बाद आपके पास है मैपिंग एस्पेक्ट्स, जो कि आप यहाँ पर इसे इंक्रीज करोगे तो यहाँ पर आपका जो इमेज है वो यहाँ पर इस तरह से स्ट्रेच होगा। ज्यादा बढ़ाओगे तो यहाँ पर वर्टिकली स्ट्रेच होगा, कम करोगे तो यहाँ पर हॉरिजॉन्टली इस तरह से स्ट्रेच होगा। मैं इसे यहाँ पर अंडू कर रहा हूँ वापस से। और यहाँ पर है हमारा मैपिंग लेवल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। एंड अभी ये वर्ड में है, इसलिए हमारा जो इमेज यहाँ पर है वो पूरे वर्ड में यहाँ पर हो रहा है बाय वर्ड। अगर हम यहाँ पर इसे टेक्स्ट में करें तो यहाँ पर हमारा इमेज उसी तरह से यहाँ पर स्ट्रेच होगा। और अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसके मैपिंग एस्पेक्ट में जाएंगे तो यहाँ पर इसे इस तरह से हम वर्टिकली स्ट्रेच कर सकते हैं। और अभी यू कैन सी यहाँ पर ये अब अच्छा लग रहा है हमें, ठीक है। क्वाइट यहाँ पर ये गुड लग रहा है अभी। पहले यहाँ पर ये ऐसा था, हमने इसके मैपिंग एस्पेक्ट यानी कि जो रेशियो है उसे यहाँ पर इंक्रीज किया इस तरह से, तो यहाँ पर ये सीधा होता गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये कुछ ऐसा लग रहा है। इसके बाद हमारे पास इस टेक्स्ट के बाद लाइन है, जो कि यहाँ पर कुछ इस तरह से नजर आएगा, जो कि तब हम यहाँ पर यूज करेंगे जब हमारे पास एक टेक्स्ट नहीं बल्कि मल्टीपल टेक्स्ट यहाँ पर मौजूद होंगे हमारे टाइमलाइन पर, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है वर्ड, जो कि बाय डिफॉल्ट यहाँ पर था पहले से ही, एंड लास्ट है हमारा कैरेक्टर। तो यहाँ पर हमारा जो कैरेक्टर है वो यहाँ पर चूज करने के बाद हमारे हर एक कैरेक्टर में सेम एस्पेक्ट से यहाँ पर हमारा इमेज प्लेस होगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ पर प्ले करिए इन सारे सेटिंग से और यहाँ पर कुछ इस तरह से प्रैक्टिकल कीजिए ताकि आपको ये और अच्छे तरीके से यहाँ पर समझ में आए, ठीक है। उसके बाद टाइप के अंदर आपके पास इमेज के बाद आता है ग्रेडियंट, एंड ये भी यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है।
और I know कि आप लोगों में से बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि ग्रेडियंट टूल तो है ही नहीं टेक्स्ट के लिए, तो यस यहाँ पर ये है, बट यहाँ पर ये हमारे Text+ के अंदर आता है, ठीक है, हमारे बेसिक टेक्स्ट के अंदर नहीं आता है। ओके, सो ग्रेडियंट के अंदर हमारे पास ये पहला है शेडिंग ग्रेडियंट, यानी कि हम यहाँ पर इसे कौन सा शेड देना चाहेंगे। तो पहले हमारे पास ये है स्लाइडर, इसे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर कोई कलर यहाँ पर चूज करेंगे। लाइक मैं यहाँ पर चूज कर रहा हूँ रेड, पूरा ब्राइट रेड, ओके। और यहाँ पर इस स्लाइडर में क्लिक करूंगा और यहाँ पर चूज करूंगा एक डार्क रेड, इस तरह से, थोड़ा और डार्क, ठीक है। तो अब हमारा जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर कुछ इस शेड में आ जाएगा, यानी कि एक ग्रेडियंट फिल यहाँ पर हो जाएगा। इसके बाद आपके पास वही कलर के ऑप्शन है एंड नीचे हमारे पास इसके मेन ऑप्शन है। पहला है मैपिंग एंगल। तो अभी के लिए यहाँ पर जो एंगल है वो यहाँ पर जीरो में है, तभी हमारा जो यहाँ पर शेडिंग है वो यहाँ पर फ्रॉम ब्राइट टू यहाँ पर डार्क जा रहा है, यानी कि 90 डिग्री में है। ओके, जैसे कि हमने यहाँ पर शेड किया है। अगर हम चाहें तो यहाँ पर इसके मैपिंग एंगल को यहाँ पर एडजस्ट करेंगे तो यहाँ पर ये एडजस्ट हो जाएगा इस तरह से, और ये यहाँ पर रोटेट होता हुआ यहाँ पर जाएगा। तो मैं इसे अंडू कर रहा हूँ। और नेक्स्ट हमारे पास है ये मैपिंग साइज, जिसे हम यहाँ पर इस तरह से डिक्रीज करेंगे तो हमारा यहाँ पर जो शेडिंग है वो यहाँ पर हार्ड होता हुआ जाएगा और एक समय के बाद यहाँ पर ये इस तरह से पूरा हार्ड हो जाएगा। और अब हमें यहाँ पर ये क्लियरली नजर आ रहा है कि हमारा यहाँ पर शेडिंग क्या था और हमने इसे कौन कौन से यहाँ पर कलर्स दिए हुए हैं। तो मैं इसे वापस से अंडू कर रहा हूँ ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। थोड़ा सा मैं इसे कम करूँगा थोड़ा सा, ताकि ताकि ज़्यादा हमें यहाँ पर इसके इफेक्ट नज़र आए, लाइक this. इसके बाद हमारे पास है मैपिंग एस्पेक्ट, यानी कि इसका जो मैपिंग रेशियो होगा, यानी कि कितना भाग uh, किस तरफ जाएगा, उसका यहाँ पर ये एस्पेक्ट है। तो यहाँ पर स्लाइडर अभी इस जगह पे है, हम इसे यहाँ पर अंडू करते हैं डबल क्लिक करके, तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह का नजर आ रहा है। अभी हम यहाँ पर मैपिंग साइज को भी अंडू कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह का हमें नजर आ रहा है। और अब हम यहाँ पर जा रहे हैं अपने मैपिंग एस्पेक्ट में और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा इसे बढ़ा रहे हैं और यू कैन सी अब यहाँ पर ये थोड़ा सा अच्छा हमें लग रहा है, इसका शेड यहाँ पर अच्छा बन रहा है from dark to bright. Okay, या फिर आप इसे नीचे से भी यहाँ पर रीड कर सकते हो लाइक ब्राइट टू डार्क, क्योंकि हमने यहाँ पर इसे ब्राइट टू डार्क किया हुआ है। इसके बाद हमारे पास है मैपिंग लेवल, जो कि हमारे सेम हमारे इमेज में भी मिलते थे, लाइक टेक्स्ट में अभी ये है लाइन, वर्ड, कैरेक्टर, ठीक है। अभी यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर ये एक ग्रेडियंट है और यहाँ पर हमारे पास एक ही टेक्स्ट है। अगर हम यहाँ पर जाएं और यहाँ पर कुछ और ऐड करें लाइक आकाश, ठीक है, तो यू कैन सी अभी यहाँ पर इसका जो शेडिंग है वो यहाँ पर इस तरह से अफेक्ट हो रहा है। अभी यहाँ पर हमने सेट किया हुआ है टेक्स्ट, तो यहाँ पर ये पूरे टेक्स्ट में यहाँ पर अफेक्ट हो रहा है, लाइक यहाँ पर ब्राइट टू डार्क, ठीक है, ये पूरे ओवरऑल में यहाँ पर ले रहा है। अगर हम यहाँ पर इसे सेट करेंगे वर्ड में, तो यहाँ पर अब ये एक एक वर्ड में लेगा, dark to bright, dark to bright, अलग अलग यहाँ पर ये अफेक्ट करेगा। उसके बाद है लाइन, जो कि सिमिलर यहाँ पर रिजल्ट्स आएगा, एंड कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स यानी कि एक एक करके यहाँ पर कैरेक्टर्स में यहाँ पर अफेक्ट करेगा इस, ठीक है। तो आप इसे यहाँ पर प्ले कर सकते हो इसके साथ और यहाँ पर कुछ रिजल्ट्स अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो मेनली यहाँ पर ये जो वन वाला प्रीसेट है वो यहाँ पर इसी काम के लिए है, आपके टेक्स्ट के फिल स्टाइल को यहाँ पर चेंज करने के लिए। Okay, like stroke, solid, image, gradient, like appearance, blending mode, shading and its mapping, ठीक है। और इस प्रॉपर्टीज के बाद भी हमें यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस यहाँ पर मिलते हैं जिसे हम यहाँ पर छेड़ सकते हैं। लाइक यहाँ पर पोजीशन जो कि हमने यहाँ पर देखा हुआ है, X Y position and Z position जो कि आपको पता है पहले से ही, रोटेशन, ठीक है, आपको पता है ये सब चीज़ें। उसके बाद शेयर, ठीक है, शेयर एंड साइज जो कि यहाँ पर नया है। शेयर मतलब आपका यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर डिस्टॉर्ट होगा इस तरह से एंगल में, माइनस में करोगे तो यहाँ पर ये राइट में जाएगा और प्लस में करोगे तो यहाँ पर ये लेफ्ट में जाएगा इस तरह से, ठीक है। उसके बाद अंडू करता हूँ मैं इसे। उसके बाद आपका यहाँ पर वाई शेयर है, इस तरह से आपका यहाँ पर इफेक्ट होगा बाय वर्ड और बाय कैरेक्टर, जो भी आप यहाँ पर चूज करोगे। अंडू। उसके बाद आपका यहाँ पर साइज है जो कि इस तरह से आप यहाँ पर चेंज करोगे तो आपका यहाँ पर एक्स एक्सिस में आपका जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर स्ट्रेच होगा। अंडू। एंड उसी तरह यहाँ पर वाई एक्सिस में जो कि हमने यहाँ पर ट्रांसफॉर्म में भी देखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो अभी प्रॉपर्टीज है या फिर जो अदर ऑप्शंस है प्रॉपर्टीज के अलावा वो आपके यहाँ पर बंद है, यानी कि कोलैप्स्ड है, क्योंकि हम यहाँ पर अभी अपने फर्स्ट एलिमेंट या फिर फर्स्ट शेडिंग प्रीसेट में थे। और यहाँ पर ये मेनली क्या रिप्रेजेंट करता है, हमारे फिल स्टाइल को, ठीक है। सो नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर सेकंड में आए तो यहाँ पर हमारा है आउटलाइन स्ट्रोक, और यहाँ पर हमें इसे इनेबल करना पड़ेगा अगर हमें इसका इफेक्ट यहाँ पर देखना है तो, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आपके मन में जरूर एक सवाल आ रहा होगा कि यहाँ पर जो भी प्रीसेट्स है उसके हर एक प्रीसेट के अंदर हमारे पास सेम ऑप्शन है, properties, softness, position, rotation, shear, size, ठीक है। हर एक प्रीसेट में एक ही ऑप्शन है। और ये क्यों अलग अलग हमें करने की जरूरत है यहाँ पर इस तरह से नंबरिंग में, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर अभी क्या हो रहा है, अगर हमें इसी वन टेक्स्ट के अंदर या फिर ऊपर एक से ज्यादा यहाँ पर और इफेक्ट यहाँ पर यूज करते हुए यहाँ पर जाना है। लाइक पहले हमने क्या किया, पहले हमने यहाँ पर फिल ऐड किया, इसे यहाँ पर एक शेडिंग दिया, इसका एक लुक एंड फील दिया इसे। उसके बाद हम क्या करते हैं, इसके ऊपर हम यहाँ पर और चीज ऐड करेंगे। लाइक यहाँ पर मैं अगर टू में जाऊं और इसे इनेबल करूं तो अभी देख सकते हो आप हमारा यहाँ पर वन भी इनेबल है, वो पहले से ही हमने उसमें एडजस्टमेंट कर दिया है। अभी हमारे पास सेकंड ऑप्शन है, यानी कि सेकंड और एक लेयर है लाइक फोटोशॉप, हमें यहाँ पर कुछ और स्टाइल ऐड करने के लिए। तो अभी हमारा यहाँ पर इसका नेम है आउटलाइन स्ट्रोक, तो अभी यहाँ पर ये प्रायोरिटाइज करेगा हमारे आउटलाइन को, ठीक है। तो अभी यहाँ पर यू कैन सी हमारा यहाँ पर पहले हमने इसे रखा सॉलिड में, ताकि हमें यहाँ पर ये जो टेक्स्ट है वो यहाँ पर इस तरह से सॉलिड में दिखे, इस तरह से भरा हुआ। एंड सेकंड में इसके ऊपर हमने एक और इफेक्ट डाला एंड वो था हमारा एक आउटलाइन या फिर स्ट्रोक। तो अगर आपको यहाँ पर सॉलिड के साथ साथ एक स्ट्रोक भी चाहिए तो यहाँ पर आप सेकंड ऑप्शन में जाओगे एंड दोनों को आप यहाँ पर इनेबल रखोगे। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा यहाँ पर वही ऑप्शन है like opacity, blending mode, appearance, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इसे अगेन टेक्स्ट फिल में सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर ये आउटलाइन यहाँ पर हट जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर दोनों लेयर में ही वही सेम ऑप्शन यूज किया है, यही सॉलिड कलर वाला, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर आउटलाइन में कर रहा हूँ और यहाँ से इसका जो कलर है यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ, लाइक यहाँ पर व्हाइट, लुकिंग नाइस। और इसका थिकनेस मैं यहाँ पर चेंज करूंगा, थोड़ा सा कम करूंगा, ठीक है, लुकिंग गुड। और इसके बाद मैं यहाँ पर आउटसाइड ओनली करूंगा ताकि इस स्ट्रोक का जो इफेक्ट है वो यहाँ पर इसके अंदर ना आए बल्कि टेक्स्ट के बाहर रहे, हमारा टेक्स्ट यहाँ पर वही साइज कर रहे हैं। उसके बाद हमारे पास ये लाइन स्टाइल है जो कि मैंने बताया हुआ है, डैश डॉट डॉट जो भी आपको करना है आप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर अभी जा रहा हूँ डैश के साथ और यू कैन सी हमारा यहाँ पर एक और स्टाइल हमने ऐड कर दिया है हमारे टेक्स्ट के ऊपर। सो हमारा यहाँ पर सेकेंड शेडिंग हो गया। फर्स्ट में हमने ये किया, सेकंड में हमने यहाँ पर आउटलाइन ऐड किया। आप यहाँ पर इसे इनेबल या फिर डिसेबल कर सकते हो इस तरह से। अगर आप इसे डिसेबल करोगे तो यहाँ पर इसका इफेक्ट रहेगा पर यहाँ पर ये दिखेगा नहीं, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पर इनेबल कर रहा हूँ। और इसके बाद हमारे पास ये थर्ड है ब्लैक शेडो, यानी कि क्या होगा, इससे शेडो ऐड होगा। तो मैं इसे अगर इनेबल करूँ तो यहाँ पर यू कैन सी अब शेडो ऐड हो रहा है इस तरह से, जो कि यहाँ पर सिंपली हमारे सॉफ्टनेस को यहाँ पर यूज कर रहा है हमारा ये शेडिंग प्रॉपर्टीज। तो हम यहाँ पर ये काम जो था वो यहाँ पर इस जगह से भी कर सकते थे, हमारे सेकंड में ही रहकर कर सकते थे, लाइक सॉफ्टनेस एंड यहाँ पर ये, ठीक है। बट यहाँ पर क्या हो रहा है अभी हमारे टेक्स्ट में यूज हो रहा है ये, ठीक है। तो हमें इसे कहाँ यूज करना है, हमारे टेक्स्ट के अलावा। तो हम यहाँ पर जाएंगे थर्ड में और हमारा यहाँ पर ब्लैक शेडो या फिर ड्रॉप शेडो ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह का हमें नजर आ रहा है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इसके जो कलर है उसको मैं यहाँ पर चेंज करूँगा, लाइक वाइट, पूरा वाइट। और यहाँ पर आकर इसके जो वाई वैल्यू है और एक्स वैल्यू है उसको मैं यहाँ पर पूरा डाउन करूँगा ताकि यहाँ पर एक स्ट्रोक जनरेट हो जाए, ठीक है। जो कि मेरा एक टेक्स्ट फॉर्मेटिंग का स्टाइल है जो कि आपको पता होगा। मैं इस तरह से अपने ड्रॉप शेडो को यूटिलाइज करता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर ये ग्लो है। अगर आपका यहाँ पर आपका शेडो या फिर सॉफ्टनेस एडेड है तो आप यहाँ से इसके ग्लो को आप यहाँ पर बढ़ा सकते हो ताकि यहाँ पर एक ग्लो क्रिएट हो, ठीक है। बट यहाँ पर शर्त यह है कि आपका यहाँ पर सॉफ्टनेस थोड़ा सा यहाँ पर इंक्रीज होना चाहिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पर अगर सॉफ्टनेस इंक्रीज है तो आपका यहाँ पर ग्लो ऐड होगा इस तरह से, लाइक बिफोर ये था इस तरह से, एंड आफ्टर अगर मैं इसे क्रैंक करूँ इस तरह से तो यहाँ पर एक इस तरह से ग्लोई इफेक्ट यहाँ पर बनेगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर एक क्लिक में आप अचीव कर सकते हो, ठीक है। और नीचे है हमारे पास ब्लेंड, यानी कि ये जो कलर है और ये जो ग्लो है उसके बीच में यहाँ पर जो ब्लेंड है, मिक्सचर है, वो यहाँ पर कैसा होगा। तो मैं यहाँ से इसे कम कर रहा हूँ और यहाँ पर थोड़ा सा इसे जो इसका ग्लो का जो इफेक्ट है वो यहाँ पर कम कर रहा हूँ, पर यहाँ पर जो स्प्रेड है वो यहाँ पर एज इट इज रहेगा, ठीक है। एंड लास्टली हमारे पास ये फोर्थ ऑप्शन है और ये है ब्लू बॉर्डर। हमारे पास रेड आउटलाइन था you know second में, एंड फोर्थ हमारा है ब्लू बॉर्डर, और इसे हम अगर इनेबल करते हैं तो हमारे पास ये बॉर्डर आएगा, यानी कि बैकग्राउंड आएगा। तो हम यहाँ पर अपने फोर्थ एलिमेंट को यूज करके हमारे टेक्स्ट के पीछे एक बैकग्राउंड ऐड कर सकते हैं विदाउट एनी रेक्टेंगल और शेप, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर अभी जो सॉलिड कलर है वो यहाँ पर है ब्लू। मैं चाहूँ तो इसे यहाँ पर चेंज कर देता हूँ वाइट में, नहीं वाइट में नहीं, क्योंकि हमारा यहाँ पर जो स्ट्रोक है वो यहाँ पर हट जाएगा।
लाइक जो भी अच्छा लगे यहाँ पर आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है, लाइक दिस। और यू कैन सी हमारे पास वही सारे ऑप्शंस हैं, बट यहाँ पर अभी इसने अपना अपीयरेंस ये फिल बॉर्डर पर किया हुआ है। और अगर हम चाहें तो इसका लेवल यहाँ पर सेट कर सकते हैं, लाइक अभी यहाँ पर ये कैरेक्टर में है, टेक्स्ट में कर सकते हैं इस तरह से पूरे टेक्स्ट में या फिर वर्ड में। तो मैं अभी यहाँ पर रहूंगा टेक्स्ट में और यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो इसके horizontal extend and vertical extend को यहाँ पर मैनेज कर सकता हूँ इस तरह से। तो यहाँ पर ये इस तरह से हमारा शेप चेंज होगा, ठीक है। मैं थोड़ा सा यहाँ पर स्लो हो रहा है सिस्टम क्योंकि मैं यहाँ पर अभी ये भारी भरकम इफेक्ट यूज कर रहा हूँ, इसे रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ ऑब्वियस में, और हमारा जो फुटेज यहाँ पर है वो यहाँ पर 10 बीट एंड 4K में प्लेबैक हो रहा है ऑन फुल रेजोल्यूशन, ठीक है। इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा मेरा सिस्टम स्लो हो रहा है। वैसे तो मेरा सिस्टम यहाँ पर बहुत तगड़ा है, राइट। तो मैं इसका एक्सटेंड यहाँ पर बढ़ा रहा हूँ वर्टिकल थोड़ा सा, ताकि यहाँ पर ये पूरा फिट हो जाए और यू कैन सी यहाँ पर ये सही है। उसके बाद हमारे पास इसके अंदर राउंड आता है, इसे हम यहाँ पर एक्सटेंड कर सकते हैं और हमारे जो रेक्टेंगल का जो एज है उसे हम यहाँ पर राउंड कर सकते हैं। तो क्विकली मैं यहाँ पर इसका सॉलिड कलर चेंज कर रहा हूँ ब्लैक में और यू कैन सी, या फिर ग्रे में, ग्रे भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा। और यू कैन सी यहाँ पर ये कुछ इस तरह का हमें इफेक्ट मिल जा रहा है। तो ये रहा हमारा शेडिंग ग्रुप, जहां पर हम अपने टेक्स्ट को स्टाइलाइज करते हैं with some layers on top. First layer ये होगा, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh and eight. यहाँ पर हमारे पास फोर्थ तक हमारा बाय डिफॉल्ट यहाँ पर, अ, इफेक्ट एडेड रहता है, यानी कि सेट रहता है। और इसके बाद fifth, sixth, seventh and eighth में हमारा यहाँ पर कुछ, कुछ ब्लैंक टेम्पलेट रहता है, जहां पर हम कुछ शॉर्टकट सेव कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो अगेन हमारा यहाँ पर शेडिंग एलिमेंट जो है वो यहाँ पर हमारे फोटोशॉप के लेयर स्टाइल के जैसा है, जहां पर हम अपने इफेक्ट्स में जाकर अपने, अ, टेक्स्ट में या फिर लेयर में stroke, fill, bevel and emboss या फिर बहुत तरह के इफेक्ट यूज कर सकते हैं फोटोशॉप में। उसी तरह से हमारे पास अपने Text+ के अंदर यहाँ पर ये शेडिंग एलिमेंट है, जहां पर हमारे पास अगेन 8 तरह के यहाँ पर लेयर है और 8 तरह के यहाँ पर डिफरेंट स्टाइल्स है हमारे टेक्स्ट को देने के लिए, ठीक है। तो ये रहा हमारा advanced and custom text effect layer, जिसे हम यहाँ पर यूज करके इतने सारे यहाँ पर पैरामीटर्स को चेंज कर सकते हैं और सभी पर हम यहाँ पर की फ्रेमिंग कर सकते हैं। इन सारे पैरामीटर्स के अंदर आपको यहाँ पर की फ्रेमिंग करने का ऑप्शन मिलता है, जो कि मैं आने वाले कोई वीडियो में आपको इसे की फ्रेमिंग करके बताऊंगा कि आप यहाँ पर क्या-क्या चीजें यहाँ पर अचीव कर सकते हो, ठीक है। So now that is it for the text plus, और हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। So guys that is it for the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, and till then it's peace out.